हर घर में अलग से एक रसोई घर अवश्य होती है। वहीं वास्तु के शास्त्र के अनुसार रसोई हमेशा पूर्व दक्षिण कोण में ही होनी चाहिए, जहां सुबह ग्यारह बजे के बाद चार बजे तक भरपूर ऊर्जा शक्ति यानी भगवान सूर्यनारायण के इस दिशा में आने से मिलती है। वहीं सनातन धर्म के अनुसार अन्नपूर्णा यहीं विराजती हैं, जिसके कारण रसोई इसी क्षेत्र में बना होना चाहिए। इस स्थान पर हमेशा पवित्रता रहती है। देवताओं को प्रसन्न करने और घर में riddhi siddhi के स्थिर वास के लिए जो रसोई घर में पक कर तैयार होता है, उसे भगवान को अर्पित करके उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करने से और घर में पकने वाले पहले कोर को अग्नि में आहुति देने से agni dev प्रसन्न होते हैं। यह एक हमारी प्राचीन परंपरा है जो अभी तक चलती हुई आ रही है। आइए जानते हैं कि गृहिणी को किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नंबर वन, गृहिणी को खाना बनाते समय हमेशा खुश रहना चाहिए, क्योंकि मानसिक तनाव की स्थिति में खाना बनाने से परिवार के लोगों पर बुरा असर पड़ता है। ऐसा करने से परिवार के सदस्य हमेशा चिंतित रहते हैं। नंबर टू, खाना तैयार करते समय गृहिणी को एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि काले या लाल रंग के चप्पल या जूते आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि काले रंग को अग्नि का कुचालक माना जाता है और लाल रंग को अग्नि का स्रोत माना जाता है, जिससे स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। नंबर थ्री, वही खाना बनाते समय गृहिणी अपना मुंह पूर्व दिशा में ही रखे और रसोई के अंदर अगर तुलसी का पौधा लगाया जाए तो ये हमारे लिए बहुत ही शुभ फल देने वाला होता है। वहीं भूलकर भी वॉश basin चूल्हे के पास ना बनाएं और ना ही लगवाएं। नंबर फोर, हमेशा घर के अंदर तैयार खाने और पकवान को उत्तर या पूर्व दिशा में ही रखना चाहिए। नंबर फाइव, अगर वॉश basin चूल्हे के पास है तो रसोई के बर्तन यानी रसोई की अग्नि ठंडी होने के बाद साफ अवश्य कर देना चाहिए। ऐसा करने से भगवान आपसे प्रसन्न होते हैं। नंबर सिक्स, रसोई घर के अंदर भूलकर भी पूजा घर या देव स्थान नहीं बनवाना चाहिए। ऐसा करने से घर के हर काम में बाधा उत्पन्न होती है और असफलता का मुंह देखना पड़ता है। नंबर सेवन, महिलाओं को भूलकर भी रसोई घर के अंदर बैठकर भोजन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से महिलाओं पर अशुभ प्रभाव पड़ता है, साथ ही इससे देवताएं अप्रसन्न होते हैं। next nine spiritual से रानी की रिपोर्ट।